हेलो एब्रीवन वेलकम तो माई चैनल आड़ी क्लासेस आसा करता हूं कि आप सभी लोग सोस्त होंगे और मैंने जो भी आप लोगों पिछली क्लास में बताई है उसका रिविजन भी आप लोगों ने अच्छे से कर लिया होगा फिर हम आगे बढ़ते हैं कि पिछले क्लास में मैंने आप लोगों को गौस के प्रमे के बारे में बताया था कि गौस का जो प्रमे है वो क्या है लेकिन इस क्लास में मैं आपको बताऊंगा कि गौस के प्रमे के का यूज कहां पे होता है ठीक है तो गौस के प्रमे का यूज स तो उसके निकट जो वैद्धू छेत्र की तिवर्ता क्या होगा, निकि अनन्त लंबाई का कोई एक सीधा तार ले लिए और उसको समान रूप से आवेशित कर दिए, तो उसके चारो तरफ जो वैद्धू छेत्र की तिवर्ता होगी वो क्या होगी, ठीक है, तो हम यहाँ पर टार है अस давно जो है हम इसपे धनावेसित यह ढान रहे हैं यहां पर जो और समान रूप से हैं अब यदि कोई तार है यह अगर कोई सीधा तार है तो उसके एकांक 남자 लंबाई पे जितना भी आवेस आप वित्रित करते हैं एकांक लंबाई पर जितना आवेस बित्रित करते हैं उसको बोलता रेखी आवेस घनत या ऐसे बोले आवेस का रेखी घनत ठीक है इसको लैमडा से प्रदर्सित करते हैं आवेस का रेखी घनत तो तो जो आवेस का रेखी घनत होता है उसको हम प्रदर्सित करते हैं लैमडा से यानि की इस चीन से इसको लैमडा बोला जाता है और लैमडा बराबर होता है आपका Q बटे L, L का मतलब हो गया जैसे अगर माल लेते हैं कि यह आपका एक हमने तार लिया है इसकी L लंबाई पर यह माल लेते हैं लंबाई L है ठीक है यह L लंबाई पर हमने Q कुलाम आवेसों का समान रूप से बित्रड किया है अब चुकि यह तार जो है अनंत लंबाई का है तो ऐसे ही अगली L लंबाई पर हम Q कुलाम आवेस बितरित कर देंगे ठीक है यानि कि प्रतेक एक नियत लंबाई जैनि कि जैसे यहां पर यह लंबाई लेकर चल ले हैं एक नियत लंबाई पर हम समान रूप से जो है अवेस का बितरунд कर देंगे तो उसको बोलेंगे रेखी ह आवेस का रेखिये घनत इसको लेम्डा से प्रत्शित करते हैं लेम्डा बराबर होता आपका क्यू बटे एल अब देखे चू की यहां पर यह जो है आपका यह जो आवेस है है यह धनावेस हैं और जो आप चूंब की चया सुरी जो बैदुत छेत्र होता है वह हमेसा प्रिष्ठ के लंबत होता है तैने इसकी दिशा हो जाएगा यह नहीं कि बैदुत छेत्र की दिशा हो गई अब इसके बाहर हमने यहां पर एक कलपना कर लिया कि एक बिंदू पी है जो इससे आर दूरी पर इस्थी थे, यह दूरी आपकी आर है, इस बिंदु पी पर वैदुत छेत्र की तिवर्ता की गड़ना करना है हमको, यह जो बिंदु पी हमने लिया है, यहाँ पर वैदुत छेत्र की तिवर्ता कितना होगी, इसकी गड़ना करना है, तो सबसे पहले ह हम क्या करेंगे कि माल लेंगे कि यह बिंदु पी जो है किसी गॉसियन कृष्ट के अंदर है। गॉसियन-कृष्ट का मतरब हो गया। ऐसा प्रिश्थ जो बंद याई कि कोई आकर्ति यादि पी जो है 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 और यह हमने बना दिया आपका एक संकू बन गया ठीक है जिसकी लंबाई जो है एल है इस संकू बन गया जिसकी लंबाई है इसके अंदर आपका बिंदू पी है अब इस पर वैद्धुत च्छेत्र की तीवरता की आपको गणना करना अप देखें यहां पे यह संकू मनें टो होने भी लेल लिया है इस बेलन के तीन भाग है यह आफका हो गया है या और यह यह अब कर एस ठीशागा आपका अि फैर Tap diy हैं और यह आद्ट है यह आपकाppen तो और S3 ठीक है अब सब पे हम किसी छोटे प्रिष्ट की कलपना कर लेता है नहीं कि S2 पे माल लेते हैं यहाँ पे छोटा प्रिष्ट हमने कलपना कर लिया यह हो गया आपका ये चोटा प्रिश्ड हो गया क्या है कि ईसकी दिशा क्या होगी स्कुए हमेसाен लंबत वोगि तरह नहीं कि ये दिशा हो जाएगी तो यह आपका होग गया dh2 माल लेते हैं इसको ठीक है एस वन पे हम एक प्रिष्ठ कल्पना कर लेते हैं यह हो गया आपका छोटा प्रिष्ठ हो गया इसकी दिसा हो जाएगी इसके लंबत हो जाएगी तो इसकी दिसा जो जाएगी हो जाएगी फिर यहां पे भी हमें एक छोटे इसी तरह से एक छोटे छेतरफल के बात कर लेते हैं और इसकी दिसा ऐसे लंबत हो जाएगी तो इसकी दिसा हो गया आपके डी एस थ्री हो गई ठीक है अब देखिए अब हम निकालेंगे प्रिष्ठ एस वन से कि गुजरने वाले इस अब फ्लक्स की संख्या ост और यहिए जो आपका एस वन पृप्रिष्ठ है उससे कितने फ्लक्स गुजरेंगे तो सबसे पहले यहां पर देखिए हमने इस एस वन-प्रिष्ट में एक उतासा पंई s1 लिया है तो पहले माले उस छोटे प्रिश्ट से कितना फ्रक्स गुजर गधा तो मालीलन जय जोकी स्थी आपका छोटा है तो फ्लक्स भी कम हों से गुज़ डूल के चलते हैं कि यहां से डी ऩाइब पृष्ट जो है ऐसे दीफाइब फ्लक्स जो है निकल यह है यह इस छोटे प्रिष्ट से तो डीफाइब कारोज जाएका आपकाइब समक्सक्रा अब हमने बात की थी ठोड़े पिस्थ के अब इसी तरह से इसमें बहुत सारे छोटे छोटे प्रिष्ट हो सकते हैं, हो सकते हैं ना, इसी तरह से इसमें बहुत सारे छोटे छोटे प्रिष्ट हो सकते हैं, तो उन सब छोटे प्रिष्टों को मिला करकि हमारा एक सिंगल प्रिष्ट जो है S1 बना है, तो अगर हमको S1 से समाकलन कर देते हैं तो जब समाकलन करेंगे तो अब चुकि यह जो था आपके छोटे प्रिष्ट के लिए था अब इसका समाकलन करेंगे तो बड़े प्रिष्ट के लिए जाएगा तो माल देते हैं कि कुल प्रिष्ट से जो है थाइवन जो है यहां से फ्लक्स गुजर रहे ह और इसको आप लिख सकते हैं E ds1 cos theta ठीक है अब आजाएए यहाँ पर आप देखेए ds1 cos theta अब देखेए इसके और इसके बीच का कोड क्या होगा 90 90 डिगरी का देखेए और इसके 20 का यह आपका 90 डिगरी कहाने की theta बराबर क्या हो गया 90 जब theta बराबर 90 अंस होगा तो कास 90 का मान क्या होता है 0 तो यहाँ पर 5 1 बराबर हो जाएगा 0 तो फिर आजाए यह दूसरी तरफ अब इसी तरह से हम ds2 से कितने flux गुजरेंगे उसको देखते हैं यानिकी अभी हाँ प्रिष्ट अच्व तो से कि गुजरने वाले अब फ्लक्सों की संख्या अब आजाए यहां पर आपका माल लेते हैं सबसे पहले हम छोटे एस्टू सुद देखेंगे नहीं पहले हम यहां पर छोटे वाले प्रिष्ट से देख लेते हैं कि कितने फ्लक्स जो हैं हमारे छोटे प्रिष्ट से गुजरेंगे तो माल लेते हैं कि यहां से जो है डी पूरे प्रिष्ट की बात करेंगे तो दोनों का जो है समाकलन कर देंगे डिफाइटू बराबर हो जाएगा E D S 2 अब माल लेते हैं कि पूरे प्रिष्ट से फाइटू फ्लक्स जो है निकल रहे हैं और यह अपका हो जाएगा E D S 2 कॉस ठीटा अब यहाँ भी आप कि दे देखेंगे यहां से लिए अगर मिलाते हैं तो यहां भी देखिए आपका 90 डीग्री है यादि कि ठीटा बराबर क्या हो गया नब यह तो कास नब्बय कामान क्या हो जाएगा जीरो यानिकि यानि कि फाइटू बराबर हो गया आपका जीरो यानि कि इन दोनों प्रिष्ठों से कोई भी फ्लक्स नहीं गुजर रहा है अब आज आई ये आप तीसरे वाले पे यानि कि प्रिष्ठ कि एस थ्री से कि गुजरने वाले कि फ्लक्सों की संख्या अब देखें यहाँ पर हमने एक छोटे प्रिष्ठ डी-S3 की कलबना की है यानि इस एस फ्रीप अनी एक डी-एस-3 प्रिष्ठ की कलबना की है जिसकी दिसा जो है से लमद आप देखें दिसा का भी से जाका मतलब होग है कि जैसे यह मार्कर ले लिए आप ठीक है इसके देखे तीन प्रिष्ट है एक दो और यह आपका तीन प्रिष्ट है अगर हम इसकी बात करते हैं तो अगर इसका च्छेत्रफल यहां पर होगा तो जो च्छेत्रफल होता है वो हमेशा जो च्छेत्र है उसके लंबवत होता है जो प्रिष्ट है उसके लंबवत होता है जो होता है प्रिष्ट के लंबत होता अगर हमारा प्रिष्ट यह है तो इसका लंबत क्या है ऐसे लंबत हो जाएगा यानि कि यह आपका प्रिष्ट है तो इसका हो गया ऐसे लंबत और अगर यह प्रिष्ट लेते हैं यानि कि पीछे की तरफ तो इसका यह लंबत हो गया फि इसका जो हो गया दिसा जो हो गई डियस्त्री की दिसा यहां पर हो गई तो यहां पर हमने एक डियस्त्री छोटे प्रिष्ट की कलपना की है जिसकी दिसा यहां पर आपके यहां सिर्डी एस्थ्री की दिशा और वैदू छेत्र की दिशा दोनों की दिशा जो है समानतर है यानि कि दोनों की दिशा समान है स्वरी दोनों की दिशा जो है समान है यानि कि दोनों एक दूसरे के समानतर है ऐसे कह लिजिए या ऐसे यह आपका वैदू छेत्र की भी यहां पर हम एक आवेस ले लेते हैं तो दोनों एक ही दिसा में अब यहां पर क्या हो जाएगा माल लेते हैं कि यहां से 53D 53 जो है फ्लक्स गुजर जा रहा है यानि की छोटे वाले से दीफाइटी फ्लक्स गुजर रहा है तो यह हो जाएगा आपका E D S 3 अब अगर हम पूरे प्रिष्ठ की बात करें तो यहां पर समाकलन कर देना होगा अब देखिए अब जब यहां पर इसका समाकलन कर देंगे तो यह आपका हो जाएगा फ्लक्स जो है वो गुजर रहा है तो इसको लिख सकते है E D S 3 कास ठीटा अब चुकी देखिए इन दो यह दोनों जो है एक ही दिसा में है यानि कि यहां पर छेत्रफल वेक्टर की दिसा और आपके वैदू छेत्र के दिसा दोनों जो है समान है तो यह ठीटा बराबर क्या हो जाएगा जीरो अंस और कास जीरो का मान क्या होता है एक होता है तो 5 3 बराबर क्या हो जाएगा आपका E D S 3 या इसको ऐसे लिख सकते हैं 5 3 बराबर E को बाहर ले सकते हैं और D S 3 ठीक है अब देखें D S 3 इस पूरे D S 3 का मतलब हो गया कि यह जो आपका भाग है इसका छेत्रफल मतलब कि यह जैसे आपका बेलन है बेलन के इस भाग का छेत्रफल तो बेलन के इस भाग का छेत्रफल हो गया कि मतलब हो गया बेलन का वकरफ प्रिष्ट होता है लेकिन यहाँ पर हमने L लंबाई का लिया है यह जो लंबाई है L ली है तो यहाँ पे लिख देंगे चू की D S 3 बराबर होता है आपका 2 Pi R L तो 5 3 बराबर हो जाएगा आपका E 2 Pi R L हो गया अब देखिए अब यहाँ पे गौस के प्रमे से तो गौस का नियम में 5 बराबर होता है Q वर्टे Epsilon 0 सोरी थोड़ा सा यहाँ पे देख लीजे आप लोग अब यहाँ पे कुल आवेस सोरी कुल जो फ्लक्स कितने गुजरेंगे अब यहाँ पे सबसे पर हम निकाल नहेंगे कि कुल कितना फ्लक्स जो है यहाँ से गुजरेगा तो इसके लिए क्या हो जाएगा मान लेते कुल फ्लक्स हैं तो 5 बराबर हो जाएगा फाइबन प्लस फाइटू प्लस फाइट्य थ्री तो आपका जीरो है और यह रह गया आपका फाई-3E 2 Pi R L यानि कि 5 बराबर हो गया E 2 Pi R L ठीक है अब यहाँ पे देखिए गौस के प्रमे से क्या है 5 बराबर है आपका Q बटे एपसाइलम 0 तो यहाँ पे हम 5 के जगाँ पे रख सकते हैं Q बटे एपसाइलम 0 बराबर हो जाएगा E 2 Pi R L ठीक है परंतू अब यहाँ से आप देख लिजिए लेम्डा बराबर है Q बटे L तो यहाँ पे क्या हो जाएगा परंतू Q बराबर हो जाएगा लेम्डा इंटू L, लेम्डा गुडे L अब यहाँ पे आप रख देंगे तब लेम्डा गुडे L बटे Epsilon 0 बराबर E 2 Pi R L अब E बराबर हो जाएगा आपका Lambda गुड़े L बटे Epsilon 0 2 Pi R L L से यह आपका कड़ गया तो E बराबर हो जाएगा Lambda बटे 2 Pi Epsilon 0 और यह जो हो गया आपका वैदु छेतर की तिवरता हो गया यानिकी इस यह जो आपने तार लिया है अनन्त लंबाई का उसके दवारा उसके चारों तरफ जो बैदु छेतर की तिवरता होगी E बराबर हो जाएगा Lambda बटे 2 Pi Epsilon 0 इन्टू आर ठीक है तो यह जो है आपका गौस के नियम का पहला यूज है फिर आगे मैं बताता हूं गौस के नियम का जो दूसरा यूज है ठीक है तो हमारा दूसरा यूज जो है दूसरा अनुप्रयोग है गौस के प्रमे का अनन्त विस्तार की समतल आवेसित पतली चादर के निकट उत्पन्द वैधु छत्र की तिवर्ता यानि कि यदि कोई अनन्त विस्तार की चादर है जैसे अगर इस तरह से कोई यहां पर आपका कि यह कोई चादर है ठीक है तो यह आपके अनन्त लंबाई की है इसके निकट अगर कोई बींदु हम ले लेते हैं तो उस पे जो है बैधु जो बैधु छत्रुद्पन होगा उसकी तिवर्ता कितने होगी उसकी गर्णा कैसे करेंगे तो सबसे पहले यहां पर बात करते हम कि यह जो हमने कोई एक प्रिष्ठ ले लिया है जो छेत्रफल प्रिष्ठ है ठीक है यह चेत्रफल है और यहां पर जो है धनावेस बित्रित कर दियें कि यह जो आपका प्रिष्ठ है वो धनावेसित है ठीक है अब यदि किसी एकांक छेत्रफल पर किसी एकांक छेत्रफल पर समान रूप से बित्रित आवेस को आवेस का प्रिष्ठ घनत तो कहते हैं यह जैसे अगर कोई एकांक छेत्रफल जो है अमने ए ले लिया ठीक है और प्रतेक ए छेत्रफल पर हम क्यूं कुलाम आवेस जो है बित्रित कर रहे हैं तो उसे बोलेंगे अब देखिए जैसे यहां पर एक कोई अनंत लंबाई की चादर है जिस पर हमने धना वेसित किया यह जो चादर आपकी धना वेसित है कि करो को अब करें यहां पर ए लंबाई अगर इस चादर के किसी ए छेत्रफल पर क्यूं कुलाम आवेस बित्रित है ठीक है यदी एच छेत्रफल यानि कि मालेजी कि जो अनंत लंबाई की चादर है उसमें कोई एच छेत्रफल है और उससे क्यू कुलाम आवेश हमने बितरित किया गया है तो उसे बोलते हैं आवेश का प्रिष्ठ घनत्व और इसे सिग्मा से प्रदर्सीत करते हैं को कि आविसका तो कि सिंगा इसको सिग्मा काते हैं और सिंग्मा बराबर होता है आपका कि क्यू बठे ई सटीड है आवैस का प्रिष्ठ घनतों सिग्मा बराबर होता है पिखी कियो वते ए प्रिष्ट घनत्व का मतलब हो गया कि किसी एकांक चेतर फल पे किसी एकांक चेतर फल पे बितरित आवेयस कोई एक जैसे माल एक इसका च्छेतर फला भनट्राओं यह लिया है इस बिंदु पे हमको वैदुछ्षतर की तिवर्ता बताना है, अब इस चादर के कारण, इस बिंदु पे जो वैदुछ्षतर की तिवर्ता होगी, उसको हमको बताना है, अब उसके लिए क्या करना होगा? तो यहां भी हम माल एक कि इसको थोड़ा नज़्दीख हaimer करेंगे और यह GAUSSIAN प्रिष्ठ जो को ऑर करें कि यह जवाप का प्रिंष्ट ने की जो छेत्र फ़ले चादर है उसको और करें जैसे अगर यह चादर ले लेते हैं तो ऐसे मतलब यहां पे-एक ऐसा बेलन बनाएंगे ठीक है ऐसे तो यहाँ पे यह देखी यह आपका बन गया तो यह जो आपका एक गौश्यन प्रिष्ट की कलपना की है जो आपके चादर को भेद क्यानी की आर पार करके जा रही है अब यहाँ पे भी आपके तीन प्रिष्ट है एक एस वन है यह दोसरा आपका एस्टू है और यह आपका है 1-3 यानिकि इसमें आपके तीन पार्ट है यह जो आपका बेलाने उसमें तीन पार्थ है जैसा कि मैंने पीछे बताया है एक चीज दूसरी चीज अब चूंकि यह धना आवेसित है यह जो है आपका धना आवेसित है तो इसकी दिशा जो को रिष्ट के लंब Otho का याने की इस आव्यस की जो इसा ओगी ईसे ओगी यही आपकी फेदर कीदिसा ओगिए वही दुक्तर की दिसा होके मैं है कि देनिकी जो वह दुक्तर की दिसा होगी वो बेलरन के प्रिष्ट के समानतर और और यह आपका बजंक प्रिष्ट है उसके समानतर निकलेगे ठीक है अब यहाँ पर देखिए अब आप S1 प्रिष्ट पर आजए यहां पे भी कोई बिंदु हम ले लेते हैं यहां पर ठीक है यहां पर आगर कोई प्रिष्ट हम ले लेते हैं ds1 इसकी आपकी दिसाई हो जाएगी देखिए ds1 ds1 अब इससे होकर गुजरने वाले प्रिष्ट की संख्या निकालेंगे यानि की s1 से गुजरने वाले प्रिष्ट स1 से गुजरने वाले फ्लक्सों की संख्या तो सबसे पहले हम यहां पर हमने एक छोटे प्रिष्ट ds1 की कालपना किया और यहां पर हम एक बना लेते हैं ds2 जिएखिए इसकी दिसाइधर हो जाएगा आपके ds2 इसी तरह से यहां पर हम एक प्रिष्ट ले लेते हैं यह आपका हो जाएगा ds3 ठीक है यहां से आपका होगा यह अब देखिए प्रिष्ट से गुजरने वाले फ्लक्सों की संख्या क्या होगी तो सबसे पहले हम इस जो यह जो आपका छोटा प्रिष्ट है मतब एस वन के अंदर हमने जो छोटा प्रिष्ट लिया है ds1 इससे कि ने फ्लक्स जो है गुजरेंगे त्वर लिटे है कि ढवाएओं ने फ्लक्स जो है वहां से गुजर रहे हैं तो डिफाइब बिराबर आपको हो जाएगा ibs1 अभर पूरे क्रिश्ट की बात करेंगे तो इसका समाकलाश्य कर देंगे perfect ब्राबर आपर हो जाएगा ई डी एस वन ठीक है अब यहां पर देखिए जब समाकलन का यहां पर चीन हटा देंगे क्यों क्योंकि अब पूरे का माल लेते हैं पूरे में से यहां दे फाइवन जो है फाइवन फ्लक्स जो है निकल ले हैं और यह आपका हो जाएगा इडी एस स्टीटा अब यहां पर आप देखेंगे कि जो व्यद्धू छेतर की दिशा है वही आपके छेत्रफल की भी दिशा यानिकी व्यद्धू शेत्रफल की दिशा समान है यानिकी दोनों के बीच में कोई कोड नहीं बनना है तो ठीटा बराबर क्या हो जाएगा 0 एंस तो कश 0 ँस बरावर होगा आपका एक तो 51 बरावर हो जाएगा E D S1 ठीक है तो आपका 51 बरावर हो जाएगा E D S1 आ इसको हुए इसको माल ले जिए bs1 बराबर हम माल लेते हैं ए तो 551 बराबर क्या हो जाएगा की यह यह होगी आपका समीकर के जली इसको छोड़ी ठीक है 519 बराबर हो गया ए फिर इसी तरह से हम आप आ गुजरने वाले मेत लक्षोह की संख्या अब यहाँ पर हमने चोटा सा प्रिष्ट लिया डी एस टू यह आपका सोरी किरल्टीस ध होगा और यह डी एस टू ओगा यहाँ पर हमने छोटा सा प्रिष्ठ ले लिया है आपका डी एस टू तो पहले डी एश्टू से कितने फ्लक्स गुजरेंगे उसको निकालना है तो डी एस्टू से माल दीजे कि फाइटू फ्लक्स जो है निकल लाएं डी फाइटू तो डीफाइटू बराबर आपका हो जाएगा डी इंटू डी अश्टू ठीक है अब समाकलन कर देंगे पूरे प्रिष्ट यानि कि अब इस पूरे प्रिष्ट से कितने फ्लक्स निकलेंगे तो उसके लिए समाकलन कर देंगे दोनों साइट का तो जब समाकलन करेंगे तो यह आपका फाइट हो जाएगा यानि कि मालने रहे कि फाइट फ्लक्स जो है इस पूरे प्रिष्ट से निकल ला है और यह आपका हो जाएगा इडी एश्टू कॉस्ट ठीटा अब देखें यहाँ पे यहाँ पे इन दोनों के बीच आनि कि आपका जो वैदू छेत्र है और इस छेत्र फल वेक्टर के बीच में जो है नब्य डिगरी का कोड बन रहने कि ठीटा बराबर क्या हो गया नब्य अंस तो कास नब्य बराबर होता है जीरो तो यह आपका इस थ्री से होकर गुजरने वाले अब लक्सों की संख्या तो आपका स्थ्री से कितना फ्रक्स गुजर रहा है अब देखिए एस थ्री में यहाँ एक छोटा चेत्र लिया किअ डी ऐस थ्री तो पहले हम निकालेंगे कि ds3 से कितना फ्लक्स गुजर रहा है तो माल लेते हैं कि ds3 से d5 3 जो है फ्लक्स गुजर रहा है तो d5 3 आपका हो जाएगा e ds3 ठीक है अब पूरे प्रिष्ट पर आने की पूरे s3 पर हमको निकाल ला है तो इसका समाकलन कर देंगे तो यह आपका हो जाएगा पूरे प्रिष्ट से माल लेते की 5 3 निकल लाते हैं आप इसको 5 3 लिग देंगे यह बाहर हो जाएगा आपका सुरी अभी यह आपका हो जाएगा अब यहां पर भी देखेंगे जो आपके वैदु छेत्र की दिसा है वही दिसा इस छेत्रफल वेक्टर की भी है यह निकी दोनों जो है लंबवत निकलने ऐसे समझे जैसे दिखिए यह आपका माल लेते हैं कि यह आपका प्रिष्ट है ठीक है इस पर हमने जो है धनावेस क के कि वैद दूछेत्र की तिवरता होगी तो ऐसे सीधे लंबना रगी आपका प्रिष्ठ्ट के लंबबहत होगी बैद शेती की तिवता और यह जो है आपका प्रिष्ट हमने यानि कि यह आपका बेलन मिल्या गया है तो वेलन का जो छछेत्रफल वेक्टर होगा वह बी ऐ ds3 इसको ऐसे e को बाहर ले सकते हैं ds3 हो जाएगा अब माल लेते हैं कि a बराबर a बराबर हो गया आपका ds3 ठीक है तो a भी आपका 53 बराबर क्या हो जाएगा ea अब यहां से कुल फ्लक्सों की संख्या निकाल लीजिए यानि कि कुल जो है इस बेलन से कुल कितने फ्लक्स निकल लाए है यानि कि कुल फ्लक्सों की संख्या माली जी की फाई है तो फाई बराबर हो जाएगा फाई बन प्लस फाई टू प्लस फाई थ्री अब देखिया आपका फाई बन कितना है यहां पर देखे यहां पर फाई टू आया है जीरो प्लस इए यानि कि फाई बराबर हो जाएगा टू इए तो फाई बराबर हो गया आपका टू इए ठीक है सुरी यहां पर थोड़ा मिश्टेक हो गया कंफिजन लें पर कैप्टैंट लए टो म के ड़रक्भालें नहीं लेंगे तो कंफूजन ऊ स्थे यहां के आपका यहां पर यहवा का छहतर ओंदेया तो यह यहां पर हम देखते हैं तो यहां को छोटे से उन यहां अडिये को पूरी का Ton ले ना होगा तो यहां पर हम रख देंगे इसके जगह पर रख देंगे ए ठीक है यहां पर लिग दीजिए माना डी एस वन बराबर ए यह आपका हो जाएगा इए इसी तरह से आपका दूसरे वाले में भी यहां भी कर सकते हैं ए थीक है अब यह आपका होगया 5 बराबर 2EA लेकिन आपका गौस्प्रमे से गौस्प्रमे से 5 बराबर क्या होता है Q into Epsilon 0 तो यहां पर रख देंगे Q बटे Epsilon 0 और यह हो जाएगा आपका 2EA अब देखें यहां से अगर देखें हम तो फूरे बराबर क्या हो जाएगा सिगमा बटे q यह सोजागा नए बराबर हो जाएगा सिगमा बटे q या ऐसे भी कर सकते हैं q बराबर हो जाएगा a into sigma तो यहाँ पर लिख सकते हैं परन्तु q बराबर होता है आपका a गुड़े सिग्मा तो यहाँ पे रख दीजिए ए गुड़े सिग्मा बटे एपसाइलम सिडरो बरावर 2 ए अब देखें यहाँ से ए और ये कट जाएगा आपका बचेगा क्या ई बरावर हो जाएगा सिग्मा बटे 2 एपसाइलम 0 यहाँ से आपका यह हो जाएगी वैद्धु छेत्र की तिवर्ता ए बराबर एपसाइलम जीरो ए सोरी ए बराबर सिग्मा बटे टू एपसाइलम जीरो ठीक है तो आप इसका इसकीन साड़ भी ले सकते हैं ठीक है दोस्तों तो यदि हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक हैं शेयर कीजिए और यदि आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप उसको कमेंट बाक्स में जरूर लिखिए और अगर आपको वीडियो जैसी भी लगी अच्छी लगी हो तब भी आप उसको कमेंट कीजिए हमको और साथ ही में अगर आप नए वीवर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू बूलिए जिससे हमारी नए वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सकें